क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। इसमें क्या है, magnetic field at the centre P, मतलब देखो ये जो है दो वायर है इन, और ये जो है लॉन्ग वायर है, ऐसा मतलब अज्यूम करके चल रहा हूँ, ये लॉन्ग वायर ऐसे रखे हुए हैं। तो P जो है इन दोनों वायर का सेंटर है, तो इस सेंटर पर जो magnetic field है वो हमें निकालना है, मतलब इन दोनों वायर का मिड पॉइंट है, तो ये वाली जो डिस्टेंस है वो फाइव बाई टू मतलब टू पॉइंट फाइव होगा। क्लियर है दिस डिस्टेंस। अब इनफाइनाइट वायर का फील्ड कितना होता है, अगर एक वायर है वो इनफाइनाइट है तो P पॉइंट पर जो magnetic field बनाता है वो magnetic field की वैल्यू म्यू नॉट आई और टू पाई आर होता है। ठीक है, ये वाली चीज, इतनी magnetic field होती है किसी एक इनफाइनाइट वायर की वजह से। तो अगर ये इस वाले वायर की वजह से फील्ड देखो तो बोर्ड के अंदर जाएगा, और इस वाले की वजह से magnetic field देखोगे तो बोर्ड के बाहर आएगा। डिस्टेंस दोनों का सेम है और करंट की वैल्यू अलग अलग है। तो जो अंदर वाला जो magnetic field है, ये इस वायर का magnetic field जो अंदर जा रहा है, यहाँ पर राइट हैंड थंब रूल से देखोगे तो बोर्ड के अंदर गया तो वो ज़्यादा स्ट्रांग होगा और ये वीक होगा, तो नेट magnetic field बोर्ड के अंदर जाएगा। तो पहले वाले की वजह से अगर मैं magnetic field लिखूं तो म्यू नॉट और टू पाई और डिस्टेंस अभी का सेम है और इसमें करंट आई वन है जो कि फाइव एम्पियर है, और दूसरे वाले की magnetic field है वो बोर्ड के अंदर जाएगा और दूसरे वाले की magnetic field mu naught I two और टू पाई आर है और ये बोर्ड के बाहर आ रहा है। तो नेट बी वन ज़्यादा होगा जो बोर्ड के अंदर है, तो नेट magnetic field कितना होगा यार, तो नेट जो magnetic field होगा बी, वो हो जाएगा B one minus B two, और ये रिजल्टेंट बी इनसाइड ही होगा, जो बी है नेट वो अंदर ही होगा यार। तो यहाँ से जो अगर मैं इसको माइनस करूँगा म्यू नॉट और फोर पाई आर, तो ये आ जाएगा I one minus I two, और I one minus I two अब इसको कैलकुलेट कर लो तो म्यू नॉट यहाँ से आ जाएगा और फोर पाई आर की वैल्यू डाल दो फाइव बाई टू है और मल्टीप्लाई कर दो I one minus I two मतलब five ampere minus two point five, तो ये आ जाएगा म्यू नॉट और यहाँ से म्यू नॉट यहाँ से ये ये टू पाई है, फोर पाई नहीं है, ये बेसिकली ये टू पाई है, तो म्यू नॉट टू पाई और यहाँ से प्यारे बच्चों मुझे मिल जाएगा टू अपन फाइव और ये मल्टीप्लाई करोगे तो टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव इसको सॉल्व कर लो, टू ने टू को ख़त्म कर दिया और ये पॉइंट फाइव आ गया और टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये टू टाइम्स कट जाएगा, तो म्यू नॉट टू पाई इसका सोल्यूशन है। तो जो नेट magnetic field आ जाएगा वो म्यू नॉट टू पाई और इसकी डायरेक्शन बोर्ड के अंदर आ जाएगा, दैट इज सी ऑप्शन।